नमस्कार, महके हिन्दी चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सोहन लाल शर्मा। भारत में जाति प्रथा या जाति व्यवस्था की जड़ें बहुत गहरी है। जाति प्रथा कई अनैतिक सामाजिक प्रथाओं और नैतिकता के निम्न स्तर के लिए जिम्मेदार है। इसने समाज में हमेशा से वैर वैमनस्य और भेदभाव को ही बढ़ावा दिया है। ये कुरीति है, ये जानते हुए भी लोग इसकी हिमायत करते हैं। भारत के संविधान के प्रमुख वास्तुकार बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने इसके उन्मूलन के लिए अथक प्रयत्न किए और उन लोगों को, इसके समर्थकों को दो टूक जवाब भी दिया। आज के पाठ में हम श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक से उनके विचार जानेंगे और समझेंगे। तो पाठ शुरू करें उससे पहले मैं आपसे निवेदन कर लूं कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो बढ़ते हैं आगे और जानते हैं बाबा साहेब के विचार। आज हम पढ़ने जा रहे हैं बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का लिखा हुआ लेख श्रम विभाजन और जाति प्रथा। प्रस्तुत पाठ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विख्यात भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, जो 1936 में तैयार किया गया था, उस पर आधारित है। इसका अनुवाद ललई सिंह यादव द्वारा जाति भेद का उच्छेद शीर्षक के तहत किया गया। यह भाषण जाति पाति तोड़क मंडल लाहौर के वार्षिक सम्मेलन जो 1936 में होने वाला था, उसके अध्यक्षीय भाषण के रूप में तैयार किया गया था। परंतु इसकी क्रांतिकारी दृष्टि से आयोजकों की पूर्णतः सहमति नहीं बन पाई और आखिरकार सम्मेलन ही स्थगित हो गया और ये भाषण पढ़ा नहीं जा सका। और बाद में आंबेडकर जी ने इसे स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में प्रकाशित करवाया, वितरित करवाया और ये भाषण बहुत लोकप्रिय हुआ। तो पढ़ते हैं ये भाषण, ये लेख, श्रम विभाजन और जाति प्रथा। बाबा साहब लिखते हैं कि यह विडंबना की ही बात है, ये हमारी बदकिस्मती है, दुर्भाग्य है कि इस युग में भी, इस दौर में भी जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो जातिवाद को पोषित करते हैं, संरक्षित करते हैं, बढ़ावा देते हैं। इसके पोषक, इसके समर्थक कई आधारों पर इसका समर्थन करते हैं।
समर्थन का एक आधार ये कहा जाता है कि आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है और चूंकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। ये तर्क है जो जातिवाद के पोषक हैं। वो कहते हैं कि आज का जो युग है, आधुनिक युग, वो चाहता है कि हर काम में कार्यकुशलता हो, काम कुशलता के साथ में हो, और इसके लिए ज़रूरी है कि श्रम को बांटा जाए, मतलब काम जो है वो अच्छे हाथों से संपन्न हो, तो इसलिए श्रम का विभाजन जरूरी है। और जाति प्रथा भी तो एक श्रम विभाजन का ही रूप है, ये मानते हैं जातिवाद के पोष पोषित करने वाले पोषक जो हैं, ये उनका तर्क है। इस तर्क के संबंध में पहली बात तो यही आपत्तिजनक है कि जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ श्रमिक विभाजन का भी रूप लिए हुए हैं। बाबा साहब यहाँ उनके उस तर्क का, कुतर्क का खंडन करते हैं और आपत्ति जताते हैं कि ये जो जाति प्रथा है ये श्रम विभाजन नहीं करती, बल्कि श्रम विभाजन के साथ साथ ये श्रमिकों का भी विभाजन कर देती है। जो काम करने वाले, जो मेहनत कश लोग हैं, उनको भी बांट देती है। श्रम विभाजन निश्चय ही सभ्य समाज की आवश्यकता है, यहाँ बाबा साहब मानते हैं, परंतु किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन की व्यवस्था श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में अस्वाभाविक विभाजन नहीं करती, वो श्रमिकों को नहीं बांटती। लेकिन भारत की जो जाति प्रथा है वो कैसी है कि भारत की जाति प्रथा की एक और विशेषता है कि यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन ही नहीं करती, बल्कि विभाजित विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा ऊंच नीच भी करार देती है। मतलब वो मजदूरों को बांटती ही नहीं है, बल्कि मजदूरों में भेदभाव, जो भेदभाव उत्पन्न करती है कि एक ऊंचा है एक नीचा है, है ना, ऊंच नीच की जो भावना है वो उत्पन्न करती है, जो कि विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता। मजदूर दुनिया भर में भी है, दूसरे देशों में भी श्रम का काम करने वाले श्रमिक हैं, लेकिन उनको इस तरह से ऊंचा और नीचा करार नहीं दिया जाता, उनके साथ कोई भेदभाव नहीं होता। लेकिन भारत में ये होता है।
जाति प्रथा को यदि श्रम विभाजन मान लिया जाए तो ये स्वाभाविक विभाजन नहीं है, ऐसा बाबा साहब मानते हैं, क्योंकि यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है, मनुष्य की खुद की इच्छा पर आधारित नहीं है। कुशल व्यक्ति या सक्षम श्रमिक समाज का निर्माण करने के लिए ये आवश्यक है कि हम व्यक्तियों की क्षमता इस सीमा तक विकसित करें जिससे वह अपना पेशा या कार्य का चुनाव स्वयं कर सके। मतलब हमें ये चाहिए कि अगर हम किसी मजदूर से, किसी कामगार से अच्छा काम लेना चाहते हैं तो हम उसकी क्षमता को बढ़ाएं, उसकी कार्यकुशलता को बढ़ाएं ताकि वो अच्छा काम कर पाए। लेकिन ऐसा होता नहीं है। होता क्या है कि इस सिद्धांत के विपरीत जाति प्रथा का दूषित सिद्धांत यह है कि इससे मनुष्य के प्रशिक्षण अथवा उसकी निजी क्षमता का विचार किए बिना दूसरे ही दृष्टिकोण, जैसे माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार पहले से ही, अर्थात गर्भधारण के समय से ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है। बच्चा अभी दुनिया में आया ही नहीं है, माँ की कोख में है, लेकिन उससे पहले ही उसका धंधा, उसका काम तय कर दिया जाता है, उसका पेशा निश्चित कर दिया जाता है कि चूंकि ये इस परिवार में जन्मा है, इस कुल में जन्मा है, तो उसको यही पेशा अपनाना होगा, यही काम करना होगा, इससे इतर, इससे अलग वो कुछ नहीं कर सकता। जाति प्रथा पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण ही नहीं करती, बल्कि मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे में बांध भी देती है। उसी पेशे को वो जिंदगी भर ढोता रहेगा, उससे अलग हटकर वो कोई काम नहीं कर सकता, क्योंकि उसका जन्म उस परिवार में हुआ है। उस पुश्तैनी पेशे को अपनाना उसकी मजबूरी है। भले ही वह पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण वह भूखों मर जाए, उसके सामने भूखे मरने की नौबत आ जाए, क्योंकि उस पेशे पेशे में भले ही अब वो बात नहीं रही, वो फायदे का सौदा नहीं है, लेकिन उसे तो वही करना है, क्योंकि उसने जन्म उसी जाति में लिया है। आधुनिक युग में यह स्थिति प्रायः आती है, क्योंकि उद्योग धंधों की प्रक्रिया व तकनीक में निरंतर विकास और कभी-कभी अकस्मात परिवर्तन हो जाता है, जिसके कारण मनुष्य को अपना पेशा बदलने की आवश्यकता पड़ सकती है। और यदि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मनुष्य को अपना पेशा बदलने की स्वतंत्रता न हो तो इसके लिए भूखों मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है।
मतलब ऐसी स्थिति, ऐसी चरम स्थिति, ऐसी विकट स्थिति कि व्यक्ति पेशा बदलना चाहता है, लेकिन वो मजबूर है कि वो पेशा नहीं बदल सकता। भले ही इसके लिए वो भूखों मर जाए, लेकिन इस समाज को उसकी चिंता नहीं है। हिंदू धर्म की जाति प्रथा किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमति नहीं देती है जो उसका पैतृक पेशा ना हो। जिस परिवार में, जिस कुल में उसने जन्म लिया है, अब उसको वही पेशा अपनाना होगा, वही काम करना होगा, भले ही वह उसमें पारंगत हो या न हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस प्रकार पेशा परिवर्तन, पेशे को बदलना है ना, अनुमति न देकर जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख व प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। और इसका नतीजा ये है कि भारत में बेरोजगारी है, क्योंकि लोग अपना पेशा नहीं बदल सकते, यहाँ जाति उसके आड़े आ जाती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि श्रम विभाजन की दृष्टि से भी जाति प्रथा गंभीर दोषों से युक्त है, भरी हुई है। जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य की स्वेच्छा पर निर्भर नहीं रहता, उसकी खुद की इच्छा पर नहीं रहता, उस कामगार, उस मजदूर की इच्छा पर उसका श्रम विभाजन नहीं है, बल्कि मनुष्य की व्यक्तिगत भावना व व्यक्तिगत रुचि का इसमें कोई स्थान ही नहीं है। मनुष्य खुद चाहे कि मैं ये पेशा अपना लूँ, ये दूसरा काम कर लूँ, तो वो उसकी अनुमति उसे नहीं है। वहाँ उसकी व्यक्तिगत भावनाएँ काम नहीं करेगी, न उसकी व्यक्तिगत रुचि काम करेगी। पूर्व लेख ही इसका आधार है, क्योंकि उसके लेख ऐसे लिख दिए गए हैं, उसका भाग्य ऐसा निर्धारित हो गया है कि अब वो दूसरा काम नहीं कर सकता। इस आधार पर हमें ये स्वीकार करना पड़ेगा कि आज के उद्योगों में गरीबी और उत्पीड़न इतनी बड़ी समस्या नहीं जितनी यह कि बहुत से लोग निर्धारित कार्य को अरुचि के साथ केवल विवशतावश करते हैं। उनकी मजबूरी है कि वो उनको काम करना पड़ रहा है जो उनके लिए निर्धारित कर दिया गया है। भले ही उस व्यक्ति की, उस काम करने वाले व्यक्ति की उसमें रुचि नहीं है, लेकिन फिर भी उसको वो काम करना पड़ेगा। एक तरह से वो काम उसे ढोना पड़ेगा।
ऐसी स्थिति स्वभावतः मनुष्य को दुर्भावना से ग्रस्त रहकर टालू काम करने और कम काम करने के लिए प्रेरित करती है। जब व्यक्ति की पसंद का काम नहीं होगा, उसकी रुचि का काम नहीं होगा, उसके मन माफिक काम नहीं होगा, तो फिर वो काम में रुचि लेगा ही नहीं। वो काम को टालेगा, टाल मटोल करेगा और काम से जी चुराएगा। तब काम ढंग का नहीं होगा, काम कम होगा। और ऐसी स्थिति में जहां काम करने वालों का न दिल लगता हो न दिमाग, कोई कुशलता कैसे हासिल की जा सकती है, प्राप्त की जा सकती है। अतः ये निर्विवाद रूप से सिद्ध हो जाता है, इसके संबंध में कोई संदेह ही नहीं है, कोई वाद विवाद हो ही नहीं सकता कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक प्रथा है। अगर इस नज़रिए से देखें तो ये जो जाति प्रथा है ये समाज के लिए कई दृष्टियों से लाभप्रद नहीं है और उसमें एक पहलू आर्थिक पहलू भी जुड़ जाता है, क्योंकि ये मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणा रुचि, मनुष्य अंदर से प्रेरित होता है, स्वप्रेरित होता है काम करने के लिए, लेकिन यहाँ वो जो प्रेरणा रुचि है और उसकी जो आत्मशक्ति है वो दब जाती है, उसका दमन कर दिया जाता है और उन्हें अस्वाभाविक नियमों में जकड़कर निष्क्रिय बना देती है और व्यक्ति चाहते हुए भी काम नहीं कर पाता। तो ये था पाठ श्रम विभाजन और जाति प्रथा। और इसी के साथ में आज का, आज की ये कक्षा हम यहीं समाप्त करते हैं। लेकिन फिर से मैं आपसे अनुरोध करता चलूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।